Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BHEL Jhansi Bharat Heavy Electricals Limited की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो नोटिफिकेशन इनवाइट की गई है ये आपके ट्रेड अप्रेंटिसशिप और टेक्नीशियन या ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए है और आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, लाइक नहीं किया है तो please like, subscribe and share जरूर कीजिए, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर भेल झांसी द्वारा जो नोटिफिकेशन इन्वाइट की गई है इसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर हाई स्कूल पास होना ज़रूरी है, साथ में आपका एज क्राइटेरिया अठारह से सत्ताईस साल है। ये बात कर रहे हैं हम ट्रेड अप्रेंटिसशिप के लिए। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपके पास जो आईटीआई है उसमें मिनिमम परसेंटेज आपको दी गई है, ट्रेड वाइज वैकेंसीज यहाँ पर दी गई हैं और सबसे इंपॉर्टेंट ये है अप्रेंटिसशिप परमानेंट जॉब नहीं होती, इसमें फ्रेंड्स आपको ट्रेनिंग मिलती है। तो इसके बाद यहाँ पर अगर आप एलिजिबल हैं और अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, इस फॉर्म को फिल करने से पहले अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर आपका रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है, चाहे बात करें हम ट्रेड अप्रेंटिसशिप की या बात करें हम ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप की। तो इनके लिए फ्रेंड्स अलग अलग पोर्टल हैं जिन पर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। jobrasta डॉट कॉम पर जाकर भी आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं और इस पर रजिस्ट्रेशन करना आपको ज़रूरी है और इसकी गाइडलाइन आपको दी गई है। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस पहले ही मैं आपको प्रोवाइड कर चुका हूं, आप पहले ही चेक कर सकते हैं। और यहां पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा और रजिस्ट्रेशन नंबर मिलने के बाद ही जो प्रोसेस मैं अब आने वाले अब आगे बताऊंगा आपको, उसको आपको फॉलो करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर अप्रेंटिसशिप इंडिया या फिर जो भी M H R D N A T S का पोर्टल है उस पर जाकर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद ही आप आगे की प्रोसेस में पार्ट ले सकते हैं। तो ये इसका ऑनलाइन पोर्टल है। ऑनलाइन पोर्टल में फ्रेंड जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं तो एक जनवरी से सोलह जनवरी तक फॉर्म को फिल करेंगे और हार्ड कॉपी को सेंड करेंगे तेईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर मिल जाएगा आपका रजिस्ट्रेशन ऑप्शन, लॉगिन सेक्शन। तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, आप इस टैब पर क्लिक करेंगे। अब मैं यहाँ पर आपको बेसिक जानकारी बताऊंगा क्या क्या फिल कर सकते हैं यहाँ पर। तो आपका नाम, फादर नेम, मदर नेम और डेट ऑफ बर्थ, ये सब फिल आप करेंगे फ्रेंड्स आपकी एसएससी की मार्कशीट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप फिल कर देंगे, फादर मदर और आपका जो नाम है वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। आपका एज क्राइटेरिया काउंट होकर ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, आपकी जो भी कैटेगरी है इनमें से वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है कि आप वार्ड हैं या वाइफ हैं या हस्बैंड है, रेगुलर या प्रेजेंट एम्प्लॉइज के, तो आप यस या नो कर सकते हैं। डिजीज एम्प्लॉय हैं तो आप यस या नो कर सकते हैं। पीएच अगर कैंडिडेट हैं आप तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग। तो आप अपने अकॉर्डिंग यस या नो यहाँ पर कुछ भी करना चाहें कर सकते हैं।
आपकी active and valid mail ID आप यहाँ पर देंगे। इसके बाद ट्रेड किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपका अप्रेंटिसशिप इंडिया या फिर रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको देना है और उसके बाद यहाँ पर एक पासवर्ड आपको देना है। पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर इन्होंने आपको पॉलिसी जो है दी हुई है। तो यहाँ पर देखिए जो पासवर्ड है वो न्यूनतम आठ और अधिकतम बीस अक्षरों का होना होना चाहिए। इसमें फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर जो आपको दी गई है अल्फाबेट्स में लोअर केस, अपर केस, यहाँ पर स्पेशल कैरेक्टर्स और साथ में नंबर्स, ये आपके इंक्लूड होने चाहिए उस पासवर्ड में। मतलब यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी पासवर्ड आप बनाएंगे उसमें फ्रेंड्स कैपिटल लेटर्स में ए से लेकर जेड तक, जो स्मॉल लेटर्स हैं ए से लेकर जेड तक, जीरो से लेकर नौ तक की वैल्यूज और कोई भी इनमें से स्पेशल कैरेक्टर आप उस पासवर्ड में रखेंगे तो ही फ्रेंड्स वो पासवर्ड आपका जनरेट होगा। इन चीज़ों का आप ध्यान रखें और उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड जनरेट करें। इसके बाद इस कैप्चा कोड को फिल करके आप यहाँ से सबमिट कर सकते हैं, अपने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन जो प्रोसेस है ये यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और इसके बाद आपका लॉगिन सेक्शन आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपके रजिस्ट्रेशन नंबर, जो आपने पासवर्ड अभी जनरेट किया होगा और ये कैप्चा कोड डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप लॉगिन कर जाएंगे अपने पोर्टल पर और पोर्टल पर लॉगिन होने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ देना है आधार कार्ड। इसके बाद आधार कार्ड आपके बैंक अकाउंट से लिंक है तो आप यस करेंगे और इसके बाद अपना अकाउंट नंबर और यहाँ पर फ्रेंड्स पीएच कैंडिडेट के लिए आपको यस या नो करना होगा। अगर आधार कार्ड लिंक नहीं है तो फ्रेंड्स आप नो भी कर सकते हैं, बाकी कोशिश कीजिए आधार कार्ड को आप अपने अकाउंट से लिंक जरूर करवा लें। इसके बाद आपका रिलीजन आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, नेशनलिटी आपको फिल करनी है, आपकी जो भी नेशनलिटी है वो आप फिल करेंगे। इसके बाद आपका एड्रेस आपको यहाँ फिल करना है, लाइन फर्स्ट आपका डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर देना है, स्टेट देना है और आपका पिन कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है। ये है आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और नीचे है परमानेंट एड्रेस। अगर ये सेम है आप सेम पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग मैनुअल एंट्री भी कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपका क्या डिटेल्स है, आपके एड्रेस की, वो आप यहाँ फिल कर देंगे। ये फिल करने के बाद फ्रेंड्स नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा आपके मोबाइल नंबर का, तो आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आप फिल करेंगे और यहाँ पर कोई भी प्रीफिक्स आपको यूज नहीं करना है। अगर आपके पास लैंडलाइन है घर में तो आप लैंडलाइन भी दे सकते हैं, नहीं तो इसको ब्लैंक छोड़ देंगे। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से इसको सबमिट कर सकते हैं। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल सेव हो जाएंगी और इसके बाद आप चाहें तो लॉक कर सकते हैं यहाँ पर अपनी डिटेल्स को। लॉक करने के बाद फ्रेंड्स आप इसमें कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे और उसके बाद आप प्रोसीड कर सकते हैं क्वालिफिकेशन डिटेल्स के लिए। इसमें फ्रेंड्स जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स है इसमें देखिए टेंथ, ट्वेल्थ और आईटीआई की डिटेल्स हैं। तो आईटीआई में आपको फीटर और एनसीवीटी ऑटोमेटिक यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद एचएससी या टेंथ की डिटेल्स आप फिल करेंगे, सब्जेक्ट या ट्रेड का नाम लिख सकते हैं। तो सब्जेक्ट यहाँ पर कोई एक फिक्स होती नहीं है तो आप यहाँ पर ऑल जनरल सब्जेक्ट्स लिख देंगे, इससे आपका काम चल जाएगा। इसके बाद बोर्ड का नाम आपको यहाँ पर देना है। इसके बाद पीरियड आपको देना है, कब तक आपने जो है कंप्लीट की है तो आपका पीरियड बता देंगे। तो पीरियड इन ईयर आपको बताना है तो एक आप दे देंगे। ईयर ऑफ पासिंग क्या है तो वो आप यहाँ पर देंगे। इसके बाद सीजीपीए है, परसेंटेज है, वो आप यहाँ दे सकते हैं और इसके अकॉर्डिंग मैक्सिमम मार्क्स और मार्क्स ऑब्टेन की आप एंट्री कर देंगे। तो आपके जो भी यहाँ पर आपका पासिंग स्कीम है वो आप यहाँ पर एंटर करने वाले हैं। यहाँ पर एसएससी की डिटेल्स भी है, अगर आप पास आउट हैं एसएससी तो आप इसकी डिटेल भी दे सकते हैं। इसके बाद आईटीआई की है तो आपने ये कितने ईयर में कंप्लीट किया है, आपका पासिंग ईयर क्या है, परसेंटेज है, सीजीपीए सिस्टम है, ये बेसिक जानकारी आप यहाँ फिल करेंगे। इसके बाद इसको सबमिट करेंगे, लॉक करेंगे और उसके बाद प्रोसीड करेंगे photograph and signature upload section पर। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपके जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड सेक्शन है ये ओपन हो जाएगा। सबसे पहले है सिग्नेचर ऑप्शन और फोटोग्राफ ऑप्शन जो कि आप यहाँ अपलोड करेंगे। अब यहाँ पर देखिए जो आपका फोटोग्राफ है जेपीजी फॉर्मेट में 50 से 80 केबी, सिग्नेचर का साइज 5 से 20 केबी और ये भी जेपीजी फॉर्मेट में आपका होना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान रखिएगा मोबाइल कैमरा से आपने स्कैन नहीं किया हो, ब्लर नहीं हो, आपने स्कैन करवाई है और उसके बाद यहाँ पर सही ढंग से इसको अपलोड आप करेंगे। तो फ्रेंड्स फोटो एंड साइन यहाँ अपलोड करने के बाद जब आपको इसका प्रीव्यू यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ऐसे ही फ्रेंड्स आप इसको भी लॉक कर सकते हैं और उसके बाद प्रोसीड कर सकते हैं डिक्लेरेशन के लिए। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको डिक्लेयर करना है कि जो भी डिटेल आपने फिल की है वो बिल्कुल सही है। आप इस पर डिक्लेयर पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है सबमिट का, आप यहाँ से इसको सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अब आपको लास्ट में आपका प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म निकाल लेना है और प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म निकालने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट मिलती है। तो यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है, आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट है, इसके अलावा फ्रेंड्स आपका हाई स्कूल मार्कशीट सर्टिफिकेट है, इसके अलावा आईटीआई सर्टिफिकेट है, सर्टिफिकेट ऑफ फिजिकल डिसेबिलिटी है, या फिर आपका अप्रेंटिसशिप डॉट गॉव पर जो रिसिप्ट है वो आपको देना है, आधार कार्ड नंबर है, ये फ्रेंड्स आप दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो आपका एप्लीकेबल है वो फ्रेंड्स आपको देना होगा, जो एप्लीकेबल नहीं है आप उसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स दिए गए एड्रेस पर आप सेंड कर देंगे लास्ट डेट से पहले। इसमें फ्रेंड्स नीचे आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा cut and paste following address on your own A four size envelope. तो आप ए फोर साइज एनवलप पर इसको जो है कट एंड पेस्ट करेंगे और उसके बाद ही इसको सेंड करेंगे अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ, अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। तो फॉर्म को सेंड करना जरूरी है, तभी आपको वहां पर जो लास्ट ऑप्शन है जो कि वेरीफाई नहीं है अभी, वो वेरीफाई तभी होगा जब आपके डॉक्यूमेंट्स वहां पहुंच जाएंगे और वो जब मिलान करेंगे, डिटेल्स आपकी सही होंगी तो वो आपका वेरीफाई हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी डिटेल्स मैंने आपको प्रोवाइड की हैं भेल झांसी के trade apprenticeship recruitment system 2021 and 22 के फॉर्म फिलअप के बारे में, अगर फ्रेंड्स आपको हमारी जानकारी पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.